सो लास्ट वीडियोज में हमने सीखा था कि HTML, CSS और JavaScript का इंट्रोड़क्शन हमने थोड़ा सा देखा था HTML क्या है? HTML से आप अपने आपके जो वैब पेज़ेस हैं उनका स्ट्रक्चर बनाते CSS से आप अपने वैब पेज़ेस की स्टाइलिंग करते हैं JavaScript आपके पेज़ेस का जो भी behavior है वो सारा काम हम अचीव करते हैं JavaScript से आज का जो टॉपिक है हमारा वो है structure हमने देखना यह है कि आप अपने वैब पेज़ेस का structure किस तरह से बना सकते हैं तो हम हर रोज काफी सारे documents आप नजरों से अप गुजरते हैं जैसे के newspapers हो गए, insurance forms हो गए, shop catalogs हो गए या आपके registration forms हो गए तो जाहतर जो आपके web pages हैं वो उनी का electronic version होता है यानि कि जो भी हम real life पे देख रहे होते हैं उसको हम automate करने के लिए आपको website की जरूरत परती है तो आम तोर पर यही सारे चीज़ों को हम automate करते हैं तो in all kind of documents, structure is very important चाहे किसी भी किसम का document आप देख रहे हैं उसके लिए सबसे important काम क्या है कि आप अपने जहन में यह सोचे हैं कि इसका structure कैसे बनाना है अच्छा अगर आपने अभी सीखना है कि आप अपना web page कैसे लिखें उसके लिए सबसे important क्या है यह सोचना है कि web page का structure कैसे बना है जब आप पूरा web page design करते हैं structure बनाते हैं उसके बाद दूसरा काम क्या होता है कि उस page की styling अच्छा जब आप उसकी styling obviously उसकी styling आप CSS से करेंगे तो जैसे हमारी HTML खतम होती है उसके बाद हम styling पर आएंगे CSS सीखेंगे और CSS के form बाद हम JavaScript सीखेंगे तो हम example देते हैं newspaper की आप इस तरह से समझें कि newspaper के structure से समझते हैं जो कि एक print document आप देखते हैं सामने अपने उसमें आम तोर पर आपको क्या नज़र आता है different stories होती है जो हम पढ़ रहे होते हैं हर story के लिए आपको एक headline नज़र आती है कुछ text होता है कुछ images होते है कुछ sub headings होती है यही structure similar आपको बिलकुल नज़र आएगा जब आप newspaper online पढ़ रहे होंगे second example हम लेते हैं आपके admission form की admission form आप क्यों fill करते हैं अपनी personal information देने के लिए तो वो ही फिर बात है कि अगर आप form अपने हाथ में देखेंगे आप एक printed document आपके पास है तो वो document जब आप देखेंगे उसमें भी आपको heading नज़र आएगी आपके पास different कुछ sections होंगे जिनके लिए आपको headings दी गई होंगी कुछ list होंगी कुछ questions की कुछ details के लिए आपको different provide करने के लिए कुछ check boxes दिये रहे होंगे जिन check boxes को आप tick करते हैं तो इसी तरह से जब आप वो document अगर आप चाहे वो printed document आप देख रहे हैं या आप online form फिल कर रहे हैं जो structure है structure will be similar